हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग CorelDRAW के अंदर रियल कैलेंडर बनाने वाले हैं जो 2025 आने वाले हैं, उसका रियल कैलेंडर हम लोग इस वीडियो में बनाने वाले हैं, वो भी CorelDRAW के अंदर। तो आप हमारे चैनल पर नहीं हो तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपने दोस्तों तक शेयर करना ना भूलिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। क्या किया है कि एक नया पेज यहाँ पे लिए हैं, तो यहाँ पे देख सकते हैं ए फोर साइज का यहाँ पे हम पेज लिए हैं, ठीक है। आप जो भी साइज में बनाना चाहते हैं आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे साइज बना लेंगे। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे कैलेंडर डिजाइन करना ही देखते हैं, ठीक है। फोटो वगैरह लेना तो बहुत ही आसान है, तो उसको हम लोग आसानी से ले सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग को यहाँ से यहाँ तक में क्या करना है कि यहाँ पे हमको कैलेंडर लगाना है, वो भी रियल कैलेंडर देना है, ठीक है। ऐसे ही नहीं, रियल कैलेंडर लगाना है, ठीक है। CorelDRAW के अंदर रियल कैलेंडर बनाने के लिए क्या करना है, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा टूल्स, ठीक है। टूल्स वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। ऑप्शन पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो एक ऑप्शन यहाँ पे आपको स्क्रिप्ट देखने को मिलेगा। अगर आपको स्क्रिप्ट नहीं मिल रहा तो आपके CorelDRAW में मार्कोस लिखा हुआ होगा, ठीक है, मार्कोस। तो मार्को वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। तो जैसे कि मेरे में स्क्रिप्ट लिखा हुआ है तो यहाँ पे स्क्रिप्ट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। और वहां पे अगर आपको मार्को लिख रहा है तो यहाँ पे आपको रन स्क्रिप्ट के बाद आपको रन मार्को भी लिखेगा, ठीक है। तो आपको रन मार्को भी कर लेना है। तो जैसे हमारा यहाँ पे रन स्क्रिप्ट लिख रहा है तो नॉर्मली रन स्क्रिप्ट पे आपको क्लिक करना है। तो इस तरीके से आपके सामने यहाँ पे पैनल खुलेगा। तो यहाँ पे जो मार्कोस इन जो लिखा हुआ है, ठीक है, इस पे आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा कैलेंडर विजार्ड, ठीक है, कैलेंडर विजार्ड। तो ये वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और नॉर्मली यहाँ से आपको रन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से ये पैनल आपके सामने खुल जाएगा। तो देख सकते हैं जैसे यहाँ पे एक्सपेंड करके एक ऑप्शन आएगा तो एक्सपेंड कर रहा है। तो अभी जो कैलेंडर का व्यू देख रहे हैं वो ये है। तो ये केवल जनवरी मंथ का है। अगर आपको मान लीजिए फरवरी चाहिए तो यहाँ से आपको फरवरी पे क्लिक करना है, ठीक है। मार्च, अप्रैल, ऐसे ही कर करके आपको जितना मंथ का इसमें चाहिए। अगर आपको ऑल मंथ का चाहिए तो यहाँ पे ऑल वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। तो सभी मंथ आपका यहाँ पे सिलेक्ट हो जाएगा। देख सकते हैं केवल इसमें एक मंथ का प्रीव्यू देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ जो लेआउट वाला ऑप्शन है, ठीक है, ये लेआउट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे बहुत सारा फॉर्मेट खुलता है, आप किस फॉर्मेट में लेना चाहते हैं। तो जैसे देख सकते हैं यहाँ पे क्या है कि बारह, बारह मंथ का है, लेकिन ये थ्री इंटू फोर मतलब ऊपर में तीन गो रहेगा और चार लाइन रहेगा, या आपको चार चाहिए तीन लाइन, कुछ इस तरीके से। जैसे ही क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे प्रीव्यू हमारा क्या है, चार चार का यहाँ पे तीन लाइन है। तो आपको जो लेना है आप अपने अकॉर्डिंग इसमें सेलेक्ट कर सकते हैं। देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके से। तो अगर मान लीजिए आपको ये पसंद है तो आप इसको ले सकते हैं। और यहाँ से एक्सपेंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो इसका यहाँ पे प्रीव्यू आप प्रॉपरली देख सकते हैं। आपको कलर चेंज करना है तो आप कलर चेंज यहीं से आपको करना है, ठीक है। अगर आप इंसर्ट कर लेंगे तो अब ये कलर चेंज नहीं होगा, ठीक है। कलर चेंज करने के लिए यहाँ पे जो स्मॉल हेडर है इस पे आपको नॉर्मली क्लिक करना है। तो इस तरीके से क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे एक मंथ का प्रीव्यू देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से अगर जैसे मान लीजिए आपको टेक्स्ट का कलर यहाँ पे ब्लैक नहीं कुछ और कलर चाहिए तो इस पे आपको क्लिक करना है और जो भी आपको कलर इसमें पसंद आ रहा है आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ टेक्स्ट का कलर कर लेंगे। और यहाँ से जैसे ओके करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे टेक्स्ट का कलर चेंज हो गया। इसके साथ साथ अगर मान लीजिए ये सब या मंथ जो हमारा यहाँ पे वीक्स का नाम लिखा हुआ है डे, इसका भी चेंज करना है तो आप इसका भी यहाँ पे कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे अभी ब्लैक है तो ये ब्लैक को अगर आपको दूसरा कलर करना चाहते हैं तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ से कलर को चूज करेंगे और यहाँ से ओके कर देंगे। तो देख सकते हैं इसका भी यहाँ पे कलर चेंज हो गया है, ठीक है। इसी तरीके से यहाँ पे ये व्हाइट कलर है, अगर आपको व्हाइट नहीं दूसरा कलर चाहिए तो आप यहाँ से नॉर्मली ओके करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे दूसरा कलर हो गया। तो इसमें रेड नहीं कोई अदर कलर हम लोग यहाँ से चूज कर रहे हैं। तो कुछ इस तरीके से ये कलर चूज कर लेना है। एंड इसके बाद क्या करना है, टेक्स्ट का कलर जो है हम लोग यहाँ पे व्हाइट ले लेंगे, कुछ इस तरीके से ये व्हाइट कलर ले लेंगे और ओके कर देंगे। तो देख सकते हैं अब जो हमारा ये कैलेंडर देखने में लग रहा है बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो ये कैसे यहाँ पे देखने में लग रहा है। तो ये जैसे ही आपका फाइनल कैलेंडर डिजाइन हो जाए, इसके बाद क्या करना है, यहाँ पे आपको जनरेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। और ये जनरेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद थोड़ा सा आपको यहाँ पे वेट करना है और इस तरीके से आपके सामने यहाँ पे मैसेज आएगा कि ये आपका कैलेंडर जनरेट हो गया, इसको ओके कर देना और इसको यहाँ से आपको काट देना है। तो देख सकते हैं कि यहाँ पे फुल पेज में आपका यहाँ पे कैलेंडर जनरेट हो गया, लेकिन हमको इसमें और भी डिजाइन भी करना है। तो इसके लिए क्या करना है, पूरे ओवरऑल कुछ इस तरीके से यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। और कीबोर्ड से कंट्रोल जी करना है, तो ये आपका ग्रुप हो जाएगा। और ग्रुप होने के बाद क्या करना है, इस पूरे कैलेंडर को ग्रुप करने के बाद क्या करना है, इसको थोड़ा सा आप अपने अकॉर्डिंग इसको छोटा कर सकते हैं। कुछ इस तरीके से यहाँ पे आपको छोटा कर लेना है, कर लेना है। एंड इसके बाद क्या करना है, कीबोर्ड से आपको कंट्रोल क्यू करना है, ठीक है। कंट्रोल क्यू करने के बाद यहाँ पे आपको सेव टूल पे क्लिक करना है और सेव टूल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, कहीं एक पॉइंट पे आपको क्लिक करना है। और जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ऊपर में यहाँ पे कन्वर्ट टू कर्व करके एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो इस पे आपको क्लिक करना है और इस राउंड को कुछ इस तरीके से यहाँ पे आपको राउंड कर देना, ठीक है। कुछ इस तरीके से यहाँ पे राउंड कर देना और इसके अंदर में जो भी कलर आपको फिल करना है आप अपने अकॉर्डिंग इसमें कलर को फिल कर सकते हैं, ठीक है। कुछ इस तरीके से इसमें कलर फिल कर लेना है एंड इसी का कंट्रोल डी करके डुप्लीकेट कर लेना और इसमें जो कलर आप फिल करना चाहते हैं आप कलर फिल कर सकते हैं। और कंट्रोल पकड़ के पेज डाउन बटन आप दबाएंगे तो ये क्या हो जाएगा कि आपका नीचे चला जाएगा लेयर। अगर ऐसे नहीं तो आप नॉर्मली राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे एक ऑर्डर करके ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आप यहाँ से भी आगे पीछे इसको कर सकते हैं। और कुछ इस तरीके से इस लेयर को यहाँ पे नीचे में लाके आपको एडजस्ट कर देना है, ठीक है। कुछ इस तरीके से ये एडजस्ट हो जाएगा। एंड फिर से आपको क्या करना है, सेव टूल पे क्लिक करना है और सेव टूल पे क्लिक करने के बाद ये वाला पॉइंट को कुछ इस तरीके से इसके अंदर में आपको कर देना है। तो इस तरीके से ये आपका डिजाइन हो जाएगा। एंड इसके बाद ऊपर वाला में जो भी आपको पिक्चर फिल करना है वो पिक्चर को नॉर्मली क्या करना है, राइट क्लिक करके यहाँ पे आपको इंपोर्ट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। वाले ऑप्शन पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपका फाइल मैनेजर यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो इसमें जो भी आप पिक्चर लगाना है उस पिक्चर को क्या करना है, यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना। तो ये पिक्चर हम इसमें लगाना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे इंपोर्ट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और कुछ इस तरीके से ये पिक्चर को आपको यहाँ पे ड्रैग कर लेना है, ठीक है। ये देख सकते हैं आपका पिक्चर यहाँ पे आ गया।
तो ये पिक्चर को इस शेप के अंदर आपको लेना है, ठीक है। तो इसके लिए क्या करना है, इस पिक्चर पे आपको राइट क्लिक करना है और दबा के रखना है और इस शेप के ऊपर में कुछ इस तरीके से लाना है। तो जैसे ही आप लाएंगे तो आपके सामने यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा पावर क्लिप इनसाइड, तो इस पे आपको क्लिक करना है और देख सकते हैं ये पिक्चर आपके इस शेप के अंदर तो आ गया लेकिन ये प्रॉपर फिट नहीं हुआ है। तो यहाँ पे एडिट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और क्लिक करके इस फोटो को अच्छे से यहाँ पे क्या करना है कि आपको एडजस्ट कर लेना है, ठीक है। कुछ इस तरीके से इस पिक्चर को इसमें एडजस्ट कर लेना है। ये देख सकते हैं कि आपका पिक्चर प्रॉपर इसमें एडजस्ट हो गया। तो जैसे ही एडजस्ट हो जाए इसके बाद यहाँ पे आपको फिनिश वाले ऑप्शन पे क्लिक करना और देख सकते हैं कि इसके अंदर में ये शेप के अंदर में आपका पिक्चर आ गया है। एंड इसके बाद यहाँ पे जो भी आप टेक्स्ट लिखना चाहते हैं आप अपना टेक्स्ट लिख के अपना कैलेंडर को तैयार कर सकते हैं। तो I hope कि आपको CorelDRAW के अंदर इस तरीके का रियल कैलेंडर बनाना आ गया होगा। तो ऐसी और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर, लाइक कर, अपने दोस्तों तक शेयर करना ना भूलिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।